जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं Bihar shikshak niyojan को लेकर जो भी अपडेट आ रही है। और सबसे पहले सभी साथियों को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, ये मुजफ्फरपुर से अपडेट निकल के आ रही है। और हेडिंग दोस्तों देख लीजिए इसमें क्या लिखा हुआ है कि मौजूद अभ्यर्थियों को अनुपस्थित बता बता कम अंक वालों का जो है कर लिया गया है चयन। और ये मामला जो है सीडी जांच से मामला जो है सामने आया है। देख लीजिए यहाँ पर सीडी जांच से सामने आ रहा है अनियमितता का मामला। गया घाट के सुस्ता, मुरोल के मीरापुर और कॉउंसिलिंग की जो है वहाँ पर रद्द कर दिए गए हैं। जांच और रिपोर्ट के आधार पर डीओ ने बांद्रा के अंग्रेजी की कॉउंसिलिंग रद्द करने की अनुशंसा कर भेजा पत्र। और यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए साहबगंज व सकरा वर्ग वन टू फाइव की तीन सौ चौंसठ पदों की बहाली जो है रद्द कर दिया गया है। और यहाँ पर दोस्तों देख लीजिए 10 अगस्त तो कहीं 13 अगस्त की कॉउंसिलिंग प्रक्रिया रद्द। तीन नियोजन इकाई, तीन पंचायत हैं पारू की जहां बिना कॉउंसिलिंग चयन कर दी गई है। नया रिपोर्ट ये सामने आया है, सीडी जांच से खुला हुआ है। तो जो भी अभ्यर्थी चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ताकि दोस्तों कोई भी अपडेट आए Bihar shikshak niyojan को लेकर आपको अपडेट देते रहेंगे। और दोस्तों किसी के साथ अगर ऐसा होता है तो आप अपने जिला शिक्षा पदाधिकारी को आवेदन दीजिए। आपको थोड़ा सा इसमें मेहनत करना पड़ेगा क्योंकि अगर किसी के साथ ऐसा होता है तो आप ज़रूर उसमें आगे आके आपको जो है इसमें आवेदन देना पड़ेगा, ज्ञापन देना पड़ेगा। ऐसा मामला जो है जांच करने के बाद आ रहा है। देख लीजिए पंचायत इकाई की कॉउंसिलिंग में अनियमितता की शिकायत। तो क्या है पूरी खबर आइए पढ़ते हैं, जो कि मुजफ्फरपुर के हिंदुस्तान के अखबार से माध्यम से निकल के आ रही है। लिखा है कि अभ्यर्थी मौजूद फिर भी उसे कॉउंसिलिंग में मौका नहीं देकर कम अंक वालों को बहाली का मौका दे चयन कर लिया गया। बांद्रा नियोजन इकाई में अभ्यर्थियों, अभ्यर्थियों के आरोप के बाद विभाग के निर्देश पर जब इस पूरे मामले के सच्चाई को लेकर संबंधित कॉउंसिलिंग की वीडियोग्राफी की सीडी की जांच की गई तो यह मामला जो है सामने आया। सीडी जांच के दौरान 78 फीसदी वाले अभ्यर्थी अपना नाम आने के पीछे से कह रहा है कि मैं यहाँ हूँ, आ रहा हूँ, लेकिन तभी नियोजन इकाई की ओर से तुरंत ही दूसरे अभ्यर्थियों का नाम यह कहते हुए पुकार जाने लगा कि संबंधित अभ्यर्थी है ही नहीं। सीडी जांच में मामला पकड़ में आने के बाद मंगलवार को डीओ और डीपीओ ने बंदरा के अंग्रेजी विषय की कॉउंसिलिंग रद्द करने को विभाग को पत्र भेज दिया है। आगे कहना है कि डीओ ने जांच और रिपोर्ट के आधार पर इसकी अनुशंसा विभाग से की है। शिक्षक बहाली की प्रक्रिया में हुई हेराफेरी का मामला काउंसलिंग के बाद काउंसलिंग के बाद लगातार सामने आ रहा है और कई गड़बड़ी सीडी जांच के बाद आ, बाद साबित भी हो गई। ऐसे में मंगलवार को नियोजन इकाई कोषांग में जांच रिपोर्ट के आधार पर कहीं तेरह अगस्त तो कहीं दस अगस्त काउंसलिंग रद्द कर दी गई है। लगातार सीडी जांच में काउंसलिंग में कहीं अनियमितता का मामला सामने आने के बाद गया घाट के सुस्ता और मुरोल के मीरापुर की भी काउंसलिंग रद्द कर दी गई है। इसके साथ ही पारू के तीन पंचायत में बिना काउंसलिंग के चयन का मामला सामने मामला खुलासा है, जिसको लेकर डीएम ने मंगलवार को कमेटी के गठन का आदेश दिया है। डीएम के आदेश पर डीओ ने कमेटी गठन की और जांच मांगी है। आगे कहा जा रहा है कि डीएम का आदेश आदेश पारो में नियोजन इकाई के माध्यम से दे स्पष्ट जांच रिपोर्ट। पारू के बीडीओ ने तीन पंचायत में बिना काउंसलिंग ही चयन करने की रिपोर्ट विभाग को दी है। इस पर डीएम ने एक जांच कमेटी बनाई है और निर्देश दिया है कि नियोजन के माध्यम से इस पर स्पष्ट प्रतिवेदन किया जाए। आगे कहा जा रहा है कि बीडीओ और इसकी जो है सीडी जांच करेंगे। डीओ अब्दुल सलाम अंसारी और डीपीओ स्थापना जामुद्दीन ने कहा कि मुरोल के मीरापुर पंचायत में तेरह अगस्त की काउंसलिंग में कम अंक वाले की बहाली का मामला सामने आया है। सुस्ता गया घाट में भी कम अंक वाले के चयन का मामला है। यह सबकी काउंसलिंग रद्द करने की अनुशंसा करते हुए विभाग को पत्र भेजा गया है और विभाग को भेजा गया है। इसमें आगे इसमें दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पर साहबगंज और सकरा वर्ग वन टू फाइव तीन सौ चौंसठ का भी बहाली जो है रद्द कर दिया गया है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक निदेशक ने जिले के साहबगंज सकरा प्रखंड के वर्ग एक से पाँच तीन सौ चौंसठ पदों की काउंसलिंग रद्द कर दिया है। अब ये बहाली की प्रक्रिया को अगले चरण यानी तीसरे चरण में होगा कराने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही इन नियोजन इकाई की काउंसलिंग रद्द करने की नौबत आने से संबंधित नियोजन इकाई के साथ कई अधिकारी और कर्मी पर भी कार्रवाई की गाज गिरने वाली है। निदेशक ने इसकी सूचना मांगी है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने नियोजन इकाई के साथ दोषी अधिकारी और कर्मियों को चिन्हित कर करते हुए उसके विरुद्ध अनुशासनिक और दंडात्मक कार्रवाई के लिए 24 घंटे अंदर जिला शिक्षा पदाधिकारी से रिपोर्ट मांगी है। जैसा कि कल एक लेटर आपको दिखाया था दोस्तों। साहबगंज और सकरा जिला प्रखंड के वर्ग एक से पाँच की काउंसलिंग 10 अगस्त को निर्धारित थी, लेकिन इन दोनों प्रखंड नियोजन इकाई की प्रक्रिया नहीं हो सकी। जिला शिक्षा पदाधिकारी पदाधिकारी ने प्रखंड शिक्षक नियोजन इकाई साहबगंज और सकरा में अभ्यर्थियों की अधिक भीड़ होने के कारण और अभ्यर्थी द्वारा बाधा डालने के कारण काउंसलिंग सुचारू रूप से नहीं कराने की रिपोर्ट प्राथमिक शिक्षा निदेशक को भेज दी थी। साथ ही बाधा उत्पन्न होने की परिस्थिति में काउंसलिंग रद्द करने की अनुशंसा की गई। प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने जिला शिक्षा अधिकारी से मिली रिपोर्ट के आधार पर इन दोनों की प्रखंड नियोजन इकाई वर्ग एक से पाँच काउंसलिंग रद्द कर दी है। साथ ही वह यह निर्देश दिया गया है कि यह परिस्थिति कैसी उत्पन्न हुई, इसके लिए दोषी अधिकारी कर्मी कौन है। निदेशक अमरेंद्र प्रसाद सिंह ने 24 घंटे में जिला शिक्षा पदाधिकारी को यह रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। वही डीओ अब्दुल सलाम अंसारी ने कहा कि विभाग को इन दोनों प्रखंड नियोजन इकाई से संबंधित रिपोर्ट भेजी गई है, जा रही है। यहाँ की काउंसलिंग रद्द कर दी गई है। अगले चरण में इन दोनों की वर्ग एक से पाँच की काउंसलिंग कराई जाएगी, यानी जो है थर्ड राउंड में कराया जाएगा। पंचायत इकाई की काउंसलिंग में अनियमितता की शिकायत। और से यह खबर निकल के आ रही है कि प्रखंड की धरुआ पंचायत की शिक्षक बहाली तेरह अगस्त को हुई काउंसलिंग में अनियमितता बरतने का आरोप। अभ्यर्थी अभ्यर्थी ने विवेक कुमार ने लगाया। इस संबंध में उसने औराई बीडीओ डीएम सहित अन्य अधिकारी को आवेदन भेजा है। कहा कि मध्य विद्यालय औराई के प्रसंग में जो है यहाँ पर जो ये पंचायत है, ये पंचायत काउंसलिंग के दौरान मिली भगत कम अंक यानी 65 वाले अभ्यर्थियों का चयन कागजात बदल दिया गया। कहा कि उसका मेधा अंक 66 पॉइंट इतना है और वह उपस्थिति भी भी था। वह नियोजन इकाई का जो है आरोप बताया गया है। तो दोस्तों इस तरह से सामने मामला आ रहा है सीडी जांच के बाद और वहाँ का तुरंत जो है काउंसलिंग जो है रद्द कर रहे हैं। तो दोस्तों अपनी बात को इस तरह से आप पहुँचा सकते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा मामला हुआ है कि आपको नहीं पुकारा गया है, आप वहाँ पर रहने के बावजूद भी आपका मेरिट में नाम आया है या आपका नंबर आया था, आपका कॉउंसिलिंग में नहीं बुलाया है, तो आप जो है आप जिला शिक्षा पदाधिकारी को ज्ञापन दीजिए, डीएम को ज्ञापन दीजिए और जांच करने की मांग कीजिए अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर अगर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दोस्तों सभी अभ्यर्थी तक ये न्यूज़ पहुंच पाए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।